Hello friends, मैं हूं Manish Verma और आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Learn Of Techno पर। हमारी ALP/Technician की सीरीज अब कंटिन्यू चल रही है। इसके अलावा ALP/Technician के लिए हम ED की क्लासें भी आपके लिए समय समय पर लेकर आते हैं। दोनों की प्रॉपर प्लेलिस्ट है वो चैनल पर बनी हुई है। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप वीडियो वो पहले के बाद कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए व्यूअर हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपको हर शाम आठ बजे एक नया वीडियो देखने के लिए मिलता है जो ओनली ऑन टेक्निकल रिलेटेड रहता है। यानी ITI स्टूडेंट के लिए हमारा चैनल है, ये सौ परसेंट डेडिकेटेड चैनल है। ठीक है, चलिए क्लास को शुरू करते हैं। वीडियो को एंड तक जरूर वॉच कीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है, बाल बीयरिंग के इनर रेस को शाफ्ट के साथ माउंट करते समय इंटरफेरेंस फिट का प्रयोग किया जाता है। बॉल बीयरिंग होता है, उसका इनर रेस कौन सा होता है, जो अंदरूनी होल जो होता है, बीयरिंग के अंदर जो होल होता है जिसके अंदर हम शाफ्ट को फिट करते हैं, तो उसमें बताया गया है कि शाफ्ट के साथ में जब बीयरिंग को फिट करते हैं, बाल बीयरिंग को, तो वहाँ पर इंटरफेरेंस फिट का यूज करते हैं। किसके साथ में, इनर रेस के साथ में, ताकि क्या है, शाफ्ट के साथ में इनर रेस है वो भी मूवमेंट कर सके। तो इसके लिए क्या है, बाल बेरिंग का जो इनर रेस होता है उसको फिट करने के लिए इंटरफेरेंस फिट प्राप्त की जाती है। कई बार आउटर रेस को भी इंटरफेरेंस फिट के साथ में फिट किया जाता है ताकि वो बाहरी सिरे के साथ में मूवमेंट कर सके, बाहरी भाग के साथ में मूवमेंट कर सके। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, रोलिंग कॉन्टैक्ट बीयरिंग को फ्रिक्शनलेस बीयरिंग भी कहते हैं। फ्रिक्शनलेस का क्या मतलब है कि फ्रिक्शन होता है घर्षण, लेस यानी कि बिना घर्षण के बीयरिंग। अब फ्रिक्शनलेस बीयरिंग कौन से होते हैं, जो रोलिंग कॉन्टैक्ट बीयरिंग होते हैं, जिसको एंटी फ्रिक्शन बीयरिंग के नाम से भी जाना जाता है। जैसे बॉल बीयरिंग होता है और रोलर बीयरिंग हमारे होते हैं, वो एंटी फ्रिक्शन बीयरिंग या फ्रिक्शनलेस बीयरिंग के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे बने चित्र में फीदर की को दर्शाया गया है। ये जो की है ये क्या है, फीदर की है। इसका यूज हम कहाँ पर करते हैं, जहाँ पर गोल शाफ्ट वगैरह हो वहाँ उसको अलाइन और डिसअलाइन करना हो, यानी कि जोड़ना और हटाना हो, वहाँ पर इसका यूज है वो किया जाता है फीदर की। ठीक है, फीदर की होती है वो दोनों तरफ से क्या होती है, राउंड बनी हुई होती है, शाफ्ट के बीच में एक जगह पर फिट की जाती है। और फीदर की का दूसरा यूज हम कहाँ पर करते हैं, जहाँ पर क्या है, घूमने के साथ साथ में जॉब को आगे पीछे मूवमेंट भी करना हो, जहाँ पर पार्ट घूम रहा है और उसके साथ साथ में आगे पीछे मूवमेंट भी कर रहा है, तो वहाँ पर क्या है, फीदर की का यूज है वो किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, दो स्लिप गेजों को आपस में रोलिंग करके जोड़ा जाता है। दो स्लिप गेजों को आपस में सॉरी रिंगिंग करके जोड़ा जाता है। नट बोल्ट स्क्रू आदि वाशर का आश्रय देकर माउंट किया जाता है। नट बोल्ट आदि को क्या है, वाशर का सहारा देकर माउंट किया जाता है, लेकिन स्लिप गेज जो होते हैं उनको रिंगिंग एक्शन के द्वारा जोड़ा जाता है, यानी कि दो स्लिप गेज को लेंगे, उसको आपस में रगड़ेंगे, ठीक है, तो वो क्या हो जाते हैं, आपस में चिपक जाते हैं, जुड़ जाते हैं। इसको क्या बोलते हैं, रिंगिंग बोलते हैं, रिंगिंग एक्शन बोला जाता है। वहीं पर अगर नट बोल्ट स्क्रू है तो उनको क्या है, वाशर का सपोर्ट देते हैं ताकि हमारी सरफेस ख़राब ना हो, ठीक है। और दूसरा क्या है, जो फोर्स लग रहा है, सरफेस एरिया है वो बढ़ा सकें, इसके लिए वाशर का यूज है वो किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, होनिंग की तुलना में लेपिंग में कम मटेरियल हटाया जाता है। होनिंग की अकॉर्डिंग क्या है, लेपिंग में कम मटेरियल हटाया जाता है, तो होनिंग की अपेक्षा लेपिंग है वो ज़्यादा परिशुद्धता में की जा सकती है। इसके अलावा होनिंग है वो ओनली सिलिंड्रिकल सरफेस पर की जाती है, लेकिन लेपिंग है वो सिलेंड्रिकल सरफेस पर भी की जाती है और समतल सरफेस पर भी की जाती है, प्लेन फ्लैट सरफेस पर भी कर सकते हैं। लेकिन होनिंग ओनली क्या कर सकते हैं हम, सिलिंड्रिकल सरफेस पर ही कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सरफेस फिनिश को माइक्रोन में मापा जाता है। सरफेस फिनिश यानी कि कोई भी सतह है वो हमने समतल बनाई है, फिनिशिंग उसकी जो चेक करेंगे उसकी एक्यूरेसी है वो माइक्रोन में मापी जाती है, क्योंकि अगर माइक्रोन के अलावा अगर कोई एक्यूरेसी आ रही है तो वो सरफेस है वो फिनिश नहीं मानी जाती, वो सरफेस क्या होती है, रफ़ ही होती है। इसलिए जो जिसका मान है वो माइक्रोन में निकल कर आता है उस सरफेस को फिनिश माना जाता है। सरफेस फिनिश को हम कैसे डिनोट करते हैं, तो त्रिभुज से डिनोट करते हैं, ठीक है। किसी में एक त्रिभुज होता है, किसी में दो, किसी में तीन और किसी में चार त्रिभुज होते हैं, वहाँ तक इसको डिनोट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, होनिंग प्रक्रिया में होन बनाने के लिए साधारण एब्रेसिव और बॉन्डिंग मटेरियल के साथ सल्फर, रेजिन और वैक्स का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। सल्फर, रेजिन और वैक्स का प्रयोग क्यों करते हैं, फ्लक्स के रूप में किया जाता है। एब्रेसिव और बॉन्डिंग मटेरियल का यूज क्यों करते हैं, ताकि एब्रेसिव कण और बॉन्ड है उनको आपस में मिलाकर इन पर आसानी से चिपका सकें, ठीक है। होनिंग प्रक्रिया में होन बनाने के लिए, होन किसको बोलते हैं, जो होन टूल होता है उसको होन बोलते हैं, जिसके ऊपर मटेरियल लगाया जाता है। जैसे लेप टूल को लेप बोला जाता है, ठीक है, वैसे ही होन होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें दिया गया है, नाइट्राइड धातुओं को कोरोजन प्रतिरोधी और घिसावट प्रतिरोधी बनाती है। कौन? नाइट्राइड, यानी कि जिस मेटल में हम नाइट्राइड मिलाएँगे उससे उसमें क्या होगा, जंग नहीं लगेगा और वो आसानी से घिसेगा नहीं। ठीक है, तो ऐसे मटेरियल हो या ऐसा कोई हमें पार्ट बनाना हो जिस पे जंग ना लगे, पानी में यूज आने वाला हो या फिर जिस सतह में नमी हो वहाँ पर यूज करना हो, या फिर घिसावट प्रतिरोधी यानी घिसने से बचाना हो, तो वहाँ पर उस मटेरियल में नाइट्राइड मिलाकर हम इसका यूज है वो कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, स्टील के ऑस्टेनाइट स्ट्रक्चर को शीघ्र ठंडा करने से मार्टेनसाइट स्ट्रक्चर बनता है। स्टील के ऑस्टेनाइट स्ट्रक्चर को यानी कि स्टील को जब हमने गर्म किया, ठीक है, तो उसके अपर क्रिटिकल टेम्परेचर पर क्या बनता है, ऑस्टेनाइट स्ट्रक्चर बनता है। ठीक है, जहाँ पर कार्बन और आयरन मिलकर क्या है ऑस्टेनाइट स्ट्रक्चर बनाते हैं। उसको अगर हम तुरंत ठंडा कर देंगे तो उसको बोला जाता है ओस टेम्परिंग। और ओस टेम्परिंग पर जब उसमें ठंडा होता है तो उसमें क्या होता है, मार्टेनसाइट स्ट्रक्चर बनकर आता है, क्योंकि वो तुरंत वहीं पर ठंडा हो जाता है। ठीक है, तो वो अचानक से जब टूटता है तुरंत शीघ्र ठंडा होने में से जो उसमें अंदर जो चेंजेस आते हैं उससे क्या बनता है, मार्टेनसाइट स्ट्रक्चर बनता है। और इसको ऑस्टेनाइट स्ट्रक्चर को शीघ्र ठंडा करने को ओस टेम्परिंग के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्प्लिट बीरिंग को पेडेस्टल बीरिंग भी कहते हैं। स्प्लिट जो बीरिंग होता है हमारा उसको पेडेस्टल बीरिंग के नाम से भी जाना जाता है। स्प्लिट बीरिंग का यूज हम कहाँ पर करते हैं, जहाँ पर थोड़ा बहुत मिसअलाइनमेंट वगैरह हो तो वहाँ पर इसका यूज है वो करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीरिंग फ्रिक्शन एवं एंटी फ्रिक्शन प्रकार के होते हैं। अब बीरिंग होते हैं वो फ्रिक्शन बीरिंग कौन से होते हैं, जैसे बुश बीरिंग होता है वो फ्रिक्शन बीरिंग होता है, और एंटी फ्रिक्शन बीरिंग जैसे बाल बीरिंग और रोलर बीरिंग होते हैं वो एंटी फ्रिक्शन बीरिंग के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, बाल बीरिंग की बॉल्स को एलोय स्टील से बनाया जाता है। बाल बीरिंग की जो बॉल होती है उनको एलोय स्टील के द्वारा बनाया जाता है। Very very most important question है, एग्जाम में बहुत बार पूछ लिया जाता है। जो और कई बार पूछा जाता है कि जो बॉल्स के बाहर केज जाली जो लगी होती है वो किसकी बनी होती है, तो वो सॉफ्ट मेटल की बनाई जाती है केज। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, होनिंग अलाउंस 0.01 से 0.02 मिलीमीटर तक रखा जाता है। होनिंग अलाउंस का क्या मतलब है कि होनिंग के द्वारा हम 0.01 मिलीमीटर से 0.02 मिलीमीटर तक की धातु है वो काट सकते हैं। इतना अगर जैसे कोई होल है या कोई सिलेंड्रिकल शाफ्ट वगैरह है, रोड है, तो उसके ऊपर अगर हमें होनिंग करनी है ऊपर या अंदर, तो वहाँ पर 0.01 मिलीमीटर से लेकर 0.02 मिलीमीटर तक हम एक्स्ट्रा मटेरियल छोड़ेंगे जो होनिंग के द्वारा फिनिश किया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया हुआ है, गेजें सरफेस पर रगड़ खाने से घिस जाती है, इसलिए इन्हें एलॉय स्टील से बनाया जाता है। गेज जो होते हैं, जैसे कौन से गेज होते हैं, प्लग गेज होते हैं, रिंग गेज होते हैं, स्नैप गेज होते हैं, तो उनका यूज हम क्या करते हैं, पार्टों को चेक करने के लिए करते हैं। तो पार्ट और गेज के बीच में क्या होता रहता है, घर्षण होता रहता है। तो घर्षण होएगा तो क्या होगा, वहाँ पर घिसने का डर रहता है, इसलिए इन्हें क्या करते हैं, एलोय स्टील के द्वारा बनाते हैं ताकि यह आसानी से घिसे ना, यानी कि काफ़ी लंबे समय तक बने रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया हुआ है, साइन बार की लंबाई रोलर के सेंटर के बीच की दूरी होती है, यानी कि जो साइन बार होता है उसको हमने देखा होगा कि उसके दोनों किनारों पर नीचे की तरफ दो रोलर लगे हुए होते हैं। तो अगर साइन बार की कुल लंबाई हमें चाहिए, साइन बार की लेंथ कितनी है, यानी कि कितनी लंबाई का साइन बार है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, दो दोनों रोलर हैं उनके सेंटर से सेंटर के बीच की दूरी माप लेंगे, वही क्या होगी, साइन बार का साइज होता है, साइन बार की लंबाई होती है। नेक्स्ट दिया गया है, एस डब्ल्यू जी का पूरा नाम स्टैंडर्ड वायर गेज होता है, जिसके द्वारा हम क्या करते हैं, सीट की मोटाई या वायर का व्यास चेक करने के लिए यूज करते हैं। स्टैंडर्ड वायर गेज में जितना नंबर छोटा होगा उतनी बड़ी सीट को चेक करेगा और जितना नंबर बड़ा होगा उतनी ही छोटी सॉरी पतली सीट को चेक करेगा। ठीक है, इसको एस डब्ल्यू जी के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारा दिया हुआ है, वुडरफ की वर्तखंड के आकार की होती है। वुडरफ की वर्तखंड के आकार की यानी कि इस आकार में बनी हुई होती है, हाफ मून आकार में बनी हुई होती है। वुडरफ की का यूज हम टेपर सरफेस पे शाफ्ट पे करते हैं, जहाँ पर हैंडल वगैरह फिट करने हो वहाँ पर ज़्यादा यूज है वो वुडरफ की का किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, स्टील की पिकलिंग के लिए डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड का यूज करते हैं। स्टील की पिकलिंग करने के लिए, पिकलिंग करने का क्या मतलब होता है, पिकलिंग करने का मतलब होता है कि स्टील पर एसिड की कोटिंग करना, स्टील पर एसिड की कोटिंग करना उसको बोलते हैं पिकलिंग। जहाँ पर जो एसिड यूज करते हैं वो होता है डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड। ठीक है, जैसे आप कोई ब्लेड की फैक्ट्री में जाएंगे जो रेजर ब्लेड होती है, तो वहाँ पर क्या है, कुछ ब्लेड होती हैं उनके ऊपर क्या किया जाता है, एसिड की कोटिंग की जाती है ताकि उन पर जल्दी जंग ना लगे। ठीक है, तो वो उस प्रोसेस को क्या बोला जाता है, पिकलिंग बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें दिया हुआ है, लेपिंग प्रक्रिया में एल्यूमिनियम ऑक्साइड एब्रेसिव का प्रयोग नॉन फेरस धातुओं के लिए किया जाता है। लेपिंग प्रक्रिया में क्या है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड का यूज हम एल्यूमिनियम ऑक्साइड एब्रेसिव उसका यूज नॉन फेरस धातुओं के लिए करते हैं। लेकिन वहीं पर अगर मैं बात करूँ होनिंग की, तो वहाँ पर सिलिकॉन कार्बाइड का यूज है वो नॉन फेरस धातुओं के लिए करते हैं और एल्यूमिनियम ऑक्साइड का यूज है वो वहाँ पर स्टील वगैरह के लिए, फेरस मेटल के लिए किया जाता है। लेकिन लेपिंग में क्या होता है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड यूज एब्रेसिव का यूज है वो नॉन फेरस मेटल के लिए किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें दिया हुआ है किसी जॉब की मार्किंग करने के लिए मार्किंग टेबल की सरफेस को रेफरेंस सरफेस समझा जाता है। यानी किसी जॉब की मार्किंग कर रहे हैं तो मार्किंग टेबल पर हम जॉब की मार्किंग करेंगे तो जॉब को कहाँ पर रखेंगे, मार्किंग टेबल पर रखेंगे। तो रेफरेंस सरफेस क्या होगी उसकी, तो जॉब की रेफरेंस सरफेस होगी, या फिर हमारा जो वर्नियर हाइट गेज होगा, ठीक है, तो उसकी जो रेफरेंस सरफेस होगी वो क्या होगी, मार्किंग टेबल होगी, क्योंकि दोनों को मार्किंग टेबल का सहारा मिल रहा है, इसलिए जो सरफेस होती है वो रेफरेंस सरफेस कौन होती है, मार्किंग टेबल होती है। बहुत जगह ये आप क्वेश्चन है वो आपको गलत मिलेगा, बहुत जगह आपको ये क्वेश्चन में मिलेगा ड्राइंग होती है, लेकिन ड्राइंग नहीं होती है। जॉब की मार्किंग करने के लिए मार्किंग टेबल की सरफेस को रेफरेंस सरफेस माना जाता है। ठीक है, तो आपको क्या करना है, जॉब की मार्किंग करने के लिए रेफरेंस सरफेस कौन प्रदान करता है, मार्किंग टेबल प्रदान करती है, न कि ड्राइंग प्रदान करती है। ठीक है, ध्यान रखना इस क्वेश्चन को, बहुत जगह आपको ये क्वेश्चन है वो गलत मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया हुआ है, यदि वायर गेज में नंबर साइज बढ़ता है तब वायर की मोटाई कम होती है। मैंने अभी आपको क्लियर किया था स्टैंडर्ड वायर गेज में कि जितना छोटा नंबर होगा उतना ही बड़ा साइज मापेगा और जितना बड़ा नंबर होगा उतना ही छोटा साइज मापेगा। तो वही यहाँ पर बोला गया है कि यदि वायर गेज में नंबर साइज बढ़ता है तब वायर की मोटाई है वो कम होती जाती है। अगर नंबर साइज घटता है, छोटा होता है, तो वायर की मोटाई है वो बढ़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, नट एक अस्थायी फास्टनर होता है। अब नट एक अस्थायी फास्टनर क्यों होता है, क्योंकि इसको हम बार बार यूज कर सकते हैं, ना ये हमारे पार्ट को ख़राब करता है ना ये खुद ख़राब होता है। तो इसके लिए ये क्या है, एक अस्थायी फास्टनर होता है, जब मन करे तब इसको खोल सकते हैं आसानी से। नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया गया है, जहाँ पर बीरिंग को फिट किया जाता है उसे हाउसिंग कहते हैं। जहाँ बीरिंग को फिट किया जाता है उसे बीरिंग हाउसिंग कहते हैं। बिल्कुल सही, बीरिंग हाउसिंग किसे कहते हैं, जैसे आप आटा चक्की पर जाते हैं तो वहाँ पर आप देखते हैं कि एक ही लंबी शाफ्ट लगी हुई है जिस पर तेल निकालने की मशीन और जो रुई होती है उसको बनाने की मशीन, आटा पीसने की मशीन सभी एक ही साथ लगी होती है एक शाफ्ट पे। तो आपने उसमें देखा होगा कि बीच बीच में क्या किया जाता है, उस शाफ्ट को क्लैंप किया होता है और उसके अंदर में क्या कर रही होती है, शाफ्ट वो घूम रही होती है। तो वो क्या होता है, वो बेरिंग हाउसिंग होता है, जिसके अंदर में क्या होता है, बेरिंग होता है और बेरिंग के अंदर से शाफ्ट है वो मूवमेंट कर रही होती है, बेरिंग के साथ में शाफ्ट है वो अंदर वहाँ पर घूम रही होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया हुआ है, एनीलिंग के लिए गर्म जोब को राख या चूने के पत्थर में रखकर ठंडा किया जाता है। एनीलिंग प्रोसेस में मैंने आप लोगों को बताया था कि हम क्या करते हैं, पार्ट को गर्म करते हैं, उसके बाद में उसको राख या चूने के पत्थर में ठंडा होने दिया जाता है। अगर भट्टी हमारी यूज में नहीं आ रही है तो भट्टी को बंद करके छोड़ दिया जाता है, वो धीरे धीरे भट्टी के अंदर ही हमारा जो है वो ठंडा होता रहता है। ठीक है, वहीं पर अगर बात करें नॉर्मलाइजिंग की, तो उसमें नॉर्मलाइजिंग में हम क्या करते हैं, अब जॉब को गर्म करते हैं, उसके बाद में उसको रूम टेम्परेचर पर ठंडा किया जाता है, यानी कि भट्टी से निकाल कर रूम के अंदर रख दिया जाता है, वहाँ पर वो ठंडा होता है। एनीलिंग प्रोसेस करने से हमारे पार्ट में क्या होता है, मशीनेबिलिटी का गुण है वो इंक्रीज होता है, मशीनेबिलिटी प्रॉपर्टी इंक्रीज होती है। लेकिन नॉर्मलाइजिंग करने से जो स्ट्रक्चर होता है वो रिफाइन हो जाता है, जो उसका इंटरनल स्ट्रक्चर होता है वो रिफाइन हो जाता है, जो पहले जैसा होता है वैसा ही स्ट्रक्चर है वो बन जाता है। ठीक है, कई बार मैंने आपको ये क्लियर किया है, very very most important question है, बार बार पूछे जाने वाला क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, मीट्रिक एकमे थ्रेड का कोण है वो 30 डिग्री होता है। मीट्रिक एकमे थ्रेड का कोण यहाँ पर दिया गया है वो 30 डिग्री होता है। अगर यहाँ पर सीधा एकमे थ्रेड का एंगल पूछ लिया जाए तो वो कितना होता है, 29 डिग्री एंगल है वो होता है। कितना, 29 डिग्री। लेकिन मीट्रिक एकमे थ्रेड का कोण की बात करें तो वहाँ पर क्या होता है, 30 डिग्री एंगल है वो इसका रखा जाता है। एकमे थ्रेड लेथ मशीन के लीड स्क्रू पर कटी हुई होती है, तो वहाँ पर आप देख सकते हैं एकमे थ्रेड वहाँ पर काटी जाती है जहाँ पर क्या होता है, चलती मशीन में पावर को इंगेज और डिसइंगेज करना होता है या पावर को मूवमेंट देना होता है। जिसमें लेथ मशीन में क्या होता है, लीड स्क्रू के साथ में हाफ नट को इंगेज और डिसइंगेज है वो चलती मशीन में हम आसानी से कर सकते हैं। एकमे थ्रेड का एंगल 29 डिग्री होता है। अगर मीट्रिक एकमे थ्रेड की बात करें तो 30 डिग्री एंगल उसका रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, थ्रेड स्नैप गेज का प्रयोग बाहरी चूड़ियों को चेक करने के लिए किया जाता है। थ्रेड स्नैप गेज की बात की गई है। अगर यहाँ पर थ्रेड रिंग गेज होता तो भी उसका प्रयोग है वो बाहरी चूड़ियों को चेक करने के लिए किया जाता है। ठीक है, स्क्रू पिच गेज होता तो वो बाहरी और अंदरूनी चूड़ियों को दोनों को चेक कर सकता है। वहीं पर अगर थ्रेड प्लग गेज होता तो वो ओनली अंदरूनी चूड़ियों को चेक करने के काम में आता है। तो ये ध्यान रखना कि स्नैप गेज और रिंग गेज है वो बाहरी कोई व्यास है, कोई साइज है, कोई थ्रेड है, कोई टेपर है, इन सब चीज़ों को चेक करने के लिए काम में आता है। और प्लग गेज होता है वो अंदरूनी साइज वगैरह चेक करने के काम में आता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गेज के नो गो सिरे का व्यास है वो वास्तविक साइज से थोड़ा सा बड़ा रखा जाता है। अब गेज के नो गो सिरे का वास्तविक साइज है वो थोड़ा सा बड़ा रखा जाता है। तो इसमें क्या थोड़ा सा मैं अपनी तरफ से ऐड करता हूँ ताकि आपको क्या है उसमें कोई भी कन्फ्यूजन ना हो कि गो सिरा कौन सा होता है और नो गो सिरा कौन सा होता है। तो ये दोनों में अलग अलग होता है। अलग अलग कैसे होता है कि जो प्लग गेज होता है, प्लग गेज जो होता है, ठीक है, उसका गो सिरा होता है वो मिनिमम साइज मापता है, नो गो सिरा होता है वो मैक्सिमम साइज मापता है। ठीक है, प्लग गेज का गो सिरा मिनिमम साइज मापता है और नो गो सिरा मैक्सिमम साइज मापता है। वहीं पर अगर मैं बात करूँ स्नैप गेज की या रिंग गेज की, तो स्नैप गेज या फिर रिंग गेज का जो गो सिरा होता है वो क्या मापता है, उसका मिनिमम साइज मापता है, और नो गो सिरा होता है वो उसका मैक्सिमम साइज मापता है। यानी कि अगर नो गो सिरा नहीं जा रहा है तो हमारा पार्ट है वो रिजेक्ट हो जाता है, लेकिन अगर गो सिरा है वो भी चला जाता है, नो गो भी चला जाता है, दोनों चले जाते हैं तो हमारा पार्ट क्या हो जाता है, रिजेक्ट माना जाता है। ठीक है, क्योंकि उसमें क्या होता है, जैसे भारी साइज हम माप रहे हैं, भारी साइज में अगर हमारा गो सिरा है वो अगर नहीं जा रहा है तो उसको और घिस लेंगे, उसके बाद में गो सिरा जाने लग जाएगा, तो वो तो हो गया उसका मैक्सिमम साइज। लेकिन हमने अगर ज़्यादा घिस दिया, यानी कि उसका गो सिरा भी जा रहा है और नो गो सिरा दोनों ही जा रहा है, बाहरी साइज चेक कर रहे हैं। डियर फ्रेंड, ये चीज़ ध्यान से सुनना, कंफ्यूज हो जाते हैं। ठीक है, बाहरी साइज हम चेक कर रहे हैं गेज के द्वारा, उसमें ओनली अगर हमारा गो सिरा जा रहा है तो हमारा पार्ट है वो एक्सेप्टेबल है, तो हमारा पार्ट ओके है। लेकिन अगर गो सिरा भी जा रहा है और उसके साथ में नो गो सिरा भी जा रहा है, गो सिरा भी जा रहा है और नो गो सिरा भी जा रहा है, तो हमारा पार्ट है वो रिजेक्ट हो जाता है। क्योंकि बाहरी साइज चेक करने वाले जो भी गेज होते हैं वो गो साइज जो होता है, गो सिरा जो होता है वो मैक्सिमम साइज को मापते हैं। यानी कि अगर मैं स्नैप गेज की बात करूं तो स्नैप गेज का गो सिरा है वो मैक्सिमम साइज मापेगा और नो गो सिरा है वो मिनिमम साइज मापेगा। ठीक है, वहीं पर अगर मैं प्लग गेज की बात करूं तो प्लग गेज का गो सिरा है वो क्या मापेगा, सॉरी प्लग गेज का जो गो सिरा है वो मिनिमम साइज मापेगा और नो गो सिरा है वो मैक्सिमम साइज मापेगा। यानी कि प्लग गेज का भी गो और नो गो दोनों सिरे चले जाते हैं तो पार्ट हमारा रिजेक्ट होता है। ओनली अगर गो सिरा अंदर जा रहा है, नो गो रुक जा रहा है, तो हमारा पार्ट वो एक्सेप्टेबल होता है।
एक बार फिर से मैं क्लियर कर देता हूँ कि अंदरूनी साइज़ कोई भी हम चेक कर रहे हैं गेज के द्वारा, तो गो सिरा है वो मिनिमम साइज़ को मापेगा, नो गो सिरा है वो मैक्सिमम साइज़ को मापेगा। वहीं पर कोई बाहरी पार्ट हम चेक कर रहे हैं, बाहरी साइज़ चेक कर रहे हैं गेज के द्वारा, तो वहाँ पर गो सिरा है वो मैक्सिमम साइज़ मापेगा और नो गो सिरा है वो मिनिमम साइज़ मापेगा। दोनों एक दूसरे के उल्टे होते हैं, कंफ्यूज नहीं होना है, बच्चे अधिकतर यहाँ पर कंफ्यूज होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अच्छी क्वालिटी की गेज बनाने के लिए वेनेडियम स्टील का प्रयोग करते हैं, या तो एलोय स्टील का यूज करते हैं, अगर और ही ज़्यादा बेहतरीन क्वालिटी हमें चाहिए तो वेनेडियम स्टील का यूज है वो करते हैं। अगर एलोय स्टील नहीं दिया है तो वहाँ पर आप वेनेडियम स्टील की तरफ जा सकते हैं, अगर वेनेडियम स्टील नहीं दिया है तो वहाँ पर आप एलोय स्टील कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेटिंग पार्ट्स के बीच क्लियरेंस मापने के लिए फीलर गेज का यूज किया जाता है। दो मेटिंग पार्ट होते हैं जो आपस में मैच कर रहे होते हैं, उनके बीच में गैप चेक करना है, क्लियरेंस चेक करना है, तो वहाँ पर फीलर गेज यूज किया जाता है, जो एक पत्ती होती है पतली, जो उन दोनों पार्टों के बीच में हम लगाकर देखते हैं कि कितना क्लियरेंस इनके बीच में है। ठीक है, तो उसको फीलर गेज के नाम से जाना जाता है, फीलर गेज का यूज करते हैं। डियर फ्रेंड, फीलर गेज को एक और नाम से जाना जाता है, जहाँ पर बच्चे हैं बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं, वहाँ पर आपको आंसर में मिलता है फीलर गेज का दूसरा नाम क्लियरेंस गेज। और बच्चे क्या करते हैं कि फीलर गेज का काम होता है क्लियरेंस चेक करने का, तो क्लियरेंस गेज को ही राइट आंसर करके आ जाते हैं, बट वो राइट आंसर नहीं है, बट वो राइट आंसर नहीं है। फीलर गेज का दूसरा नाम क्लियरेंस गेज नहीं है। ठीक है, तो फीलर गेज का क्लियरेंस दूसरा नाम क्या होता है वो बताऊंगा मैं वीडियो को एंड में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया हुआ है लेप एब्रेसिव लगाने के लिए चार्जिंग विधि का प्रयोग किया जाता है। लेप एब्रेसिव लगाने के लिए चार्जिंग विधि का प्रयोग किया जाता है, यानी कि लेप पर क्या लगाना है, हमें एब्रेसिव कण चिपकाने हैं, उसके अंदर में फिट करने हैं। जिस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, चार्जिंग बोलते हैं, यानी कि लेप को चार्ज करना बोला जाता है। पीछे की वीडियो में मैंने ये आपको क्लियर किया था। ठीक है, तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि फीलर गेज का जो दूसरा नाम होता है वो होता है थिकनेस गेज। फीलर गेज को क्लियरेंस गेज नहीं कहते हैं, फीलर गेज को थिकनेस गेज के नाम से जाना जाता है। ठीक है डियर फ्रेंड, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपने वीडियो को एंड तक वॉच किया है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपनी राय है वो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर दीजिए ताकि हम इम्प्रूवमेंट कर सकें। ठीक है, अपने फ्रेंड सर्कल में वीडियो को शेयर कीजिए, सपोर्ट कीजिए। Wish you all the best. जय हिंद, जय भारत।